Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपको मेरे marigold के update video आपके साथ शेयर करूंगी और marigold से कैसे सीड्स कलेक्ट किया जाए उसे भी आपके साथ शेयर करूंगी। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा marigold का प्रेजेंट टाइम है। ये अपना लाइफ स्पैन अब ख़त्म कर चुका है। तकरीबन एक महीने पहले ये कुछ इस तरह से था। इसका डिटेल वीडियो आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, फिर भी अगर आप देखना चाहें तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। कोई भी सीजनल प्लांट का लाइफ तीन से लेके चार पाँच महीने तक का ही होता है। उसके बाद धीरे धीरे उसके फ्लावर्स में इस तरह के स्पॉट आने लगता है। फिर धीरे धीरे करके फ्लावर जो है इस तरह से सूखने लगता है। इस तरह से सूखने के बाद अब हम इसका सीड्स कलेक्ट करके नेक्स्ट सीज़न में इसे दोबारा से ग्रो कर सकते हैं। इसमें कुछ एक फ्लावर अभी भी फ्रेश हैं, हालांकि इसके साइज़ में थोड़ा सा फ़र्क आ गया है, थोड़ा सा छोटा हो गया है। इसे मैं कुछ दिन इंजॉय करूँगी, फिर इसके सीड्स कलेक्ट करने के बाद इसे हटा दूँगी। और इस साइड के marigold अब कुछ इस तरह से हो गया है। अब ये भी अपना ज़िंदगी जी चुका है। तकरीबन एक महीने पहले ये कुछ इस तरह से था, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत। जब ये फुल ब्लूमिंग करता है तो ये इतना हैवी हो जाता है कि इसे स्टैंड करने के लिए इस तरह से स्टिक का मुझे सपोर्ट लेना पड़ता है। और ये पहले की अगर मैं आपको व्यू दिखाऊं तो ये कुछ इस तरह से था। ये देखिए फ्रेंड्स, ज़मीन पर पड़े हुए marigold भी अब तो सूखने लगा है। और पहले की मैं व्यू दिखाऊं तो ये कुछ इस तरह से था। ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत।
You are so heartless, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. Every time I fall in a deep, and I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep. And you know that it's all that I need. So don't leave me alone.
तो चलिए अब हम बात करते हैं कि इसके सीड्स कैसे कलेक्ट किया जाए। इसके सीड्स को कलेक्ट करने के लिए कोई भी इस तरह के मैच्योर फ्लावर को चुन ले, उसके बाद इस तरह से तोड़ ले। उसके बाद आप इसे सात से लेके आठ दिनों तक धूप में सुखाने के बाद ये कुछ इस तरह के बन जाएंगे। उसके बाद आप इसे इस तरह से क्रश कर ले तो आराम से क्रश हो जाएगा फ्रेंड्स। उसके बाद इसे आप हेल्दी सीड्स को चुनकर इसे लगाएंगे तो आराम से ग्रो हो जाएगा। या फिर अगर आपके प्लांट में फ्लावर मैच्योर होने के बाद अपने आप इस तरह से फ्लावर सूख गया है तो ये और भी बढ़िया रहेगा सीड्स कलेक्ट करने के लिए। इस तरह के फ्रेश फ्लावर सीड्स कलेक्शन करने लायक का हुआ है या नहीं है, यानी कि फ्लावर मैच्योर है या नहीं है, जानने के लिए सबसे पहले इसे थोड़ा सा क्रश कर ले। उसके बाद इसके सिंगल पेटल के बॉटम साइड में देखें, अगर बॉटम साइड डार्क कलर है तो यानी कि फ्लावर मैच्योर है, आप इससे सीड्स कलेक्ट कर सकते हैं। इस तरह के जो फ्लावर मैच्योर नहीं है फ्रेंड्स, आप उसे क्रश करके इसके सिंगल पेटल के बॉटम साइड में देखोगे तो ये बिल्कुल लाइट कलर के होंगे। इसका मतलब ये मैच्योर नहीं है, आप इसे ग्रो करोगे तो ग्रो नहीं करेगा ये। और देखिए ये मैच्योर फ्लावर के पेटल देखिए, दोनों के बॉटम साइड में देखिए, इसमें डार्क कलर है इसके बॉटम साइड में और इसके बॉटम साइड में लाइट कलर है, तो दोनों में फ़र्क नज़र आ रहा होगा आपको। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो कैसे लगा कमेंट सेक्शन पर ज़रूर बताइएगा। Okay then, bye bye, take care.